हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Prabha dubey blog में। आज मैं बनाने जा रही हूँ क्रिस्पी फ्रेंच फ्राइज़। जो हम बाज़ार में खाते हैं वो अब हम घर पे भी बना सकते हैं। आइए देखें कैसे बना सकते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे ऐसे बड़े में चार आलू लिए हैं। इतने ही बड़े आलू आपको लेना है ताकि अच्छे लंबे स्लाइस में कट सके। तीन को मैंने पहले ही काट के पानी में रख लिया है। अब मैं आपको एक आलू का स्लाइस करके दिखाती हूँ कि किस तरह से ये आलू कटने चाहिए। उनके दोनों साइड्स मैंने निकाल दिए हैं और बीच में से मैं इस आलू को कट करती हूँ और छोटे-छोटे स्लाइस बना लेती हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और मेरे वीडियो को लाइक करें और उसमें कमेंट ज़रूर करें। चलिए, अब हमारे आलू के सारे स्लाइस कट चुके हैं। अब हम इन्हें पानी में वॉश करने के लिए डाल देते हैं। अच्छी तरह वॉश करने के लिए मैंने एक बड़े बाउल में डाल लिया है। अब मैं सारे आलूओं को अच्छी तरह हाथ से धो लूँगी और धोने के बाद इनको हम एक कपड़े में निकाल लेंगे। आप चाहें तो स्टेनर में भी निकाल सकते हैं। मैंने कपड़े में इसलिए निकाला हुआ है ताकि ये अच्छी तरह से ऑब्जर्व पानी जो है पूरा कपड़ा उसमें कर लेगा। ये देखिए, आलूओं का सारा पानी निथारना है, हमें पोंछना है अच्छी तरह से आलूओं को। तो मैंने इसी में सारे आलू इस कपड़े में निकाल लिए हैं। एक्स्ट्रा पानी सुखाने के लिए मैं इसी कपड़े से सारे आलू के जो स्लाइस हमने किए हैं उनको अच्छी तरह पोंछ दूंगी। और फिर हमें इन आलूओं को पाँच मिनट के लिए, कम से कम पाँच मिनट के लिए पंखे की हवा में भी फैलाना होगा। पाँच मिनट में ही ये अच्छी तरह ड्राई हो जाएंगे। देखिए, पाँच मिनट बाद हमारे सारे आलू जो हैं वो अच्छी तरह सूख चुके हैं। अब हमें इन्हें फ्रेंड्स फ्राई करना है। तो हमने इनको अच्छी तरह से सुखा लिया है। फ्राई करने के लिए मैंने पहले से गैस पर पैन को चढ़ा दिया था। अच्छी तरह से हमारा तेल गर्म हो चुका है। हमें अच्छे ही गर्म तेल में इनको डालना है और केवल दो मिनट के लिए ही सेकना है। इन्हें पूरी तरह से हमको गोल्डन ब्राउन होने तक इसलिए नहीं सेकना है क्योंकि यदि अभी हमने इनको गोल्डन ब्राउन कर दिया तो इनमें जो क्रिस्प होता है वो नहीं रहेगा और ये एकदम बनके सॉफ्ट तैयार होंगे। तो हमें अभी क्या करना है, इन्हें दो मिनट में ही बाहर निकालना है। अच्छी गर्म कढ़ाई में डालें, दो मिनट तक अच्छी तरह से इनको फ्राई कर लें और वापस निकाल लें। देखिए, आलूओं का कलर भी चेंज नहीं हुआ है। और मैं इसी बिल्कुल इसी तरह से चलाते हुए इनको कुक कर लूँगी और बाहर निकाल लेती हूँ। बस इसी कलर में हमको बाहर निकाल लेना है। मैंने यहाँ पर पेपर लिया है और पेपर पे सारे आलू निकाल लिए हैं ताकि जो भी एक्स्ट्रा तेल हो वो पेपर पे ही लगे। तो आलूओं को मैंने पाँच मिनट के लिए ठंडा भी कर लिया है। अब देखिए बहुत ही जल्दी ठंडे भी हो जाते हैं, ठंडे हो चुके हैं। इन्हें हमें फ्रिज में रखना है। तो उसके दो कंडीशंस हैं, या तो आप इनको पूरे कंटेनर में भर के एयर एयर टाइट डिब्बे में रख दीजिए फ्रिज में पाँच मिनट के लिए, या तो मेरी तरह ऐसा पॉलीथीन का बैग भी ले सकते हैं। मैंने पॉलीथीन का बैग लिया है और इसे मैं इन आलूओं को इनमें रख के कम से कम पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रख देती हूँ ताकि अच्छे से सेट हो जाएं। पाँच मिनट हो चुके हैं, हमने हमारा कंटेनर भी निकाल लिया है और ये बैग भी निकाल लिया है। तो इस तरह से हमने सारे आलू निकाल लिए हैं। तेल को वापस से बहुत ही गर्म कर लिया है और फिर हम इन्हें फिर से डीप फ्राई करेंगे। अब जब ये तले जाएंगे ना तो तल तलने के बाद इनका इतना अच्छा कलर और इतना अच्छा क्रिस्प ये बनने वाले हैं। अभी मैं आपको दिखाती हूँ, थोड़ा और अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक हमें इन्हें तलना है। देखिए सुनहरा कलर आता जा रहा है हमारे सारे आलूओं में। और इस जैसे फ्रिज से निकाल के हम इनको डीप फ्राई करेंगे तो ये टूटेंगे नहीं, एकदम अपने लंबे आकार में ही रह आएंगे। चलिए हमारे देखिए आलू कितने अच्छे से तल चुके हैं। मैं सुनाती हूँ आपको आवाज़ इनकी। ये देखिए, अब इसे भी मैं कागज़ पे निकाल लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल कुरकुरे बन के निकले हैं। ये देखिए कितनी अच्छे से आवाज़ इनकी हो रही है। समझ लीजिए हमारे क्रिस्पी potato अच्छी तरह से बन चुके हैं। अब हम इनमें सूखे मसाले ऐड करेंगे। उसमें मैंने यहाँ पे लिया हुआ है ऑरिगेनो और थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर और यहाँ पे थोड़ा सा चाट मसाला और सॉल्ट लिया हुआ है। आप चाहें तो यदि आपके यहाँ ऑरिगेनो ना हो तो आप मिक्स हर्ब्स आते हैं या फिर जो घर में हमारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं, ड्राई मसाले होते हैं, वो आप ले सकते हैं। अमचूर पाउडर भी इसमें ऐड कर सकते हैं और लाल मिर्च पाउडर भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इन्हें मसालों को हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारे क्रिस्पी फ्रेंच फ्राइज तल के तैयार हो चुके हैं। देखिए कितने क्रिस्पी बने हुए हैं ये।
बस तो इस बारिश के मौसम में आप भी क्रिस्पी फ्रेंच फ्राइज़ बनाइए और आनंद लीजिए। और यदि आपको बहुत ही ज़्यादा आनंद लेना है तो इसके साथ आप हरी चटनी भी ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको वीडियो बताइएगा ज़रूर। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।